दोस्तों नमस्कार, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। और इस वीडियो को शुरू करें उससे पहले आपसे हम रिक्वेस्ट करते हैं कि इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और बेल आइकन ज़रूर दबा दें, प्रेस कर दें, जिससे कि आपको आने वाले जितने भी नए वीडियो हैं उसकी नोटिफिकेशन आपको पहले मिल जाया करे। तो दोस्तों आज हम भारतीय रेल के बारे में बात करने जा रहे हैं। जैसे भारतीय रेल देश के हज़ारों लाखों लोगों को प्रतिदिन उनके गंतव्य तक यात्रा कराती रहती है और पहुंचाती है। हम अपने कोच में आराम से बैठकर थोड़ा गपशप तो थोड़ा बाहर के नज़ारे देखते हुए सफ़र आराम से करते हैं और हमारे मन में रेलवे से जुड़े कुछ सवाल भी आते रहते हैं। तो आज हम बात कर रहे हैं इन्हीं जिज्ञासा जिसका नाम है pantograph. और जिज्ञासा यह कि यह बिजली का तार जो इंजन के ऊपर लगा होता है यह क्यों नहीं, आखिर घिसता क्यों नहीं है। इसी तार से इंजन में करंट आता है और जो यंत्र के माध्यम से यह करंट आता है उसे हम pantograph कहते हैं। आपने देखा होगा कि इंजन के ऊपर साइकिल के हैंडल टाइप की एक यंत्र लगा होता है और यही pantograph है। लेकिन इसको जानने से पहले इससे जुड़ी हुई कुछ बातों को जानते हैं। ये तार खंभे से, ये pantograph जिन तारों से जुड़ा होता है वे तार खंभे से लगे होते हैं और रेलवे में और इस पर कुछ नंबर भी लिखा होता है। mast यानी खंभों के ऊपर कुछ नंबरिंग की होती है और इस नंबरिंग का उद्देश्य ये होता है कि अगर कहीं शायद आगे कोई ट्रैक में गड़बड़ी है या कोई दुर्घटना होती है या कोई जानकारी हम रेलवे ड्राइवर को कहीं स्टेशन को देना हो या किसी सुरक्षा अधिकारी को देना हो तो ये बता सकता है कि इस नंबर पे जो खंभा है वहीं पे ये दिक्कत है या परेशानी हुई है, तो वहाँ आदमी वो आएंगे और उस जगह पे आसानी से पहुँच सकते हैं। नहीं तो वो कैसे पता चलेगा कि कहाँ परेशानी है कहाँ नहीं है। और दूसरी बात है कि दो खंभे के जो बीच की दूरी होती है वह दूरी साठ मीटर होती है और इस दूरी को हम स्पैन कहते हैं। लेकिन यह जो घुमावदार जगह होती है जहाँ पर ट्रेन के ट्रैक घुमाव में लिए जाते हैं, मुड़े हुए जहाँ मुड़ते हैं, वहाँ पर यह दूरी कम हो जाती है। और जो खंभे के जो तार होते हैं एक आर्म से जुड़े होते हैं जिसके ऊपर से तार गया होता है। अब हम ऊपर का तार को हम Catenary wire कहते हैं और नीचे के तार को हम Contact wire कहते हैं। और Catenary wire और Contact wire एक dropper के द्वारा जुड़े होते हैं, जिससे और जो करंट की सप्लाई होती हो वो Contact wire में ही उसकी सप्लाई होती है। अब आपने देखा होगा कि कुछ पोल जो होते हैं, वा, वा, जो mast होते हैं, खंभे होते हैं बिजली के, वहाँ पर कुछ पत्थर जो है वो लटके रहते हैं। तो ये पत्थर जो होते हैं ये इनको रेलवे की भाषा में थ्री पुलिंग सिस्टम कहते हैं। और ये जो है इनका वजन जो है छः सौ सड़सठ के जी का होता है। और इसलिए इनको ऐसा किया जाता है कि इस तार में तनाव बना रहे, तार न गर्मी के दिन में थोड़ा सा लंबा हो जाए, जिसकी वजह से वो थोड़ा सा झुक जाए और जाड़े के दिन में थोड़ा सा जब वो सिकुड़ता है तो टाइट हो जाए। तो ये बारहों महीने में उनको एक खिंचाव उसमें रखने के लिए, सामान्य हाइट पे रखने के लिए उसमें ये पत्थर लगाए जाते हैं। अब हम बात करते हैं कि इस Pantograph में, ये Pantograph जो होता है ये जब ऊपर के कनेक्ट वायर, Contact wire से जब जुड़ता है तो इसमें धारा प्रवाहित होने लगती है। लेकिन ये जो Pantograph होता है एयर प्रेशर से ये ऑपरेट होता है। जब इसमें एयर प्रेशर देते हैं तो ये Pantograph ऊपर की तरफ चला आता है और इसमें एक वाल्व भी होता है, क्योंकि ऊपर के तार हर एक जगह एक बराबर नहीं होते हैं, कहीं ये ऊपर होते हैं थोड़ा सा, कहीं नीचे होते हैं। तो इसमें जो है आपस में इसमें घर्षण ज़्यादा होने की संभावना होती है, तो इसलिए इसमें एक एयर प्रेशर दिया जाता है और वाल्व के माध्यम से अगर ऊपर से दबाव नीचे आएगा तो ये Pantograph भी थोड़ा सा नीचे हो जाएगा और ऊपर का वायर, Contact wire अगर ऊपर होगा तो ये एयर प्रेशर की वजह से उसमें जा कर के आसानी से जुड़ा रहेगा, जिससे कि करंट का प्रवाह जो है उसमें आसानी से होता रहता है। जानना चाहेंगे कि आखिर ये घिसता क्यों नहीं है, तो घिसता ये तो इस कारण ये होता है कि जो जो Contact wire होता है वो एक सीध में नहीं होती है, वो जिगजैग फॉर्म में होता है। तो जो जो उसका प्रेशर पड़ता है वो Pantograph पे चारों ओर बराबर पड़ता है, इसलिए जल्दी घिसता नहीं है। और Pantograph के नहीं घिसने का एक और कारण होता है कि ऊपर का जो Contact wire होता है वो कॉपर का बना होता है, जो बहुत ही मजबूत होता है। लेकिन जो Pantograph का जो वो Pantograph जो होता है बहुत नरम लोहे का बनाया जाता है। और नियम ये कहता है कि जब एक मजबूत चीज़ एक नरम चीज़ से जब आपस में घर्षण होगा तो नरम चीज़ सबसे पहले घिसती है। और दूसरा कि इसके में ऊपर एक कार्बन की प्लेट भी लगी रहती है, जिससे घर्षण को बहुत कम कर देता है और इससे ये जल्दी घिसता नहीं है। तो दोस्तों यही कारण है कि Pantograph जल्दी घिसता नहीं है। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा ये हमको आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, और जिस टॉपिक पर आप वीडियो चाहते हैं वो भी हमें कमेंट में जाके बताइएगा। तो दोस्तों फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस चैनल को और कुछ आपको और मन में प्रश्न है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।